अच्छा जी, अ, अभी जो चीज़ पे हम बात करने वाले हैं वो है binary classification क्या होती है और किस तरीके से की जाती है PyTorch के अंदर। बड़ा ही आसान तरीका है, बहुत आसान है। और इसमें एक छोटे सी एक ट्रिक मैं ऐड कर रहा हूँ अभी के लिए, जो आपको मैं दिखाता भी और कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, so don't need to worry about the code. यहाँ पे इसको आप गौर से देखें, मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। binary classification के स्टेप्स मैं आपको समझाऊंगा। स्टेप्स आपने समझ लिए तो everything is fine. Obviously ChatGPT और बाकी जगहों से भी आपको मिल जाएगा कि PyTorch को यूज करते हुए binary class classification कैसे कर सकते हैं। और इस वक्त दुनिया में Machine Learning में सबसे ज्यादा काम जो है वो binary class classification का ही हो रहा है। रीजन क्या है? हाँ या ना, मतलब कोई बंदा क्रिमिनल है या नहीं, सबसे बड़ा टास्क जो Machine Learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत लेवल पे हो रहा है कि ये यूएस सिटीजन है या नहीं है, पाकिस्तानी सिटीजन है या नहीं है, ठीक है। वो बात की बात है कि कहाँ का सिटीजन है, that's another story. तो हाँ या ना सबसे पहला डिसीजन होता है किसी भी Machine Learning के टास्क का, यानी कि बाइनरी आउटपुट का। इस वजह से बाइनरी को देखते हैं कि किस तरीके से होती है। ऑब्वियसली, अ, यही मॉडल हैं जो बड़े प्रोडक्शन लेवल पे भी यूज होते हैं। प्रोडक्शन लेवल पे कोई, कोई, कोई नई चीज नहीं आ जाती, this is just, uh, the data is different, लेकिन मॉडल यही यूज होते हैं। पांडास की लाइब्रेरी को हम इंपोर्ट करते हैं, टॉर्च को करते हैं इंपोर्ट, और टॉर्च से एनएन को एज एनएन भी कर सकते हैं, यानी कि neural network. अगर आप वैसे ही NN torch dot N N भी लिखें वो भी फाइन है, लेकिन एनएन जो है जरा सादा आसान अल्फाज के अंदर आगे आ जाता है। फिर हम यहाँ पे ऑप्टिमाइजर करते हैं। फिर मैंने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के लिए एस के लर्न कर ली, which is very easy. You know that कि ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के थ्रू ईजी बीजी हो जाता है, मतलब एक्स वाई में डेटा आपका ट्वेंटी परसेंट एटी परसेंट के रेशियो में हो जाएगा। मैंने फिर लेबल कोडर और स्टैंडर्ड स्केलर किया। ये मैंने इस वजह से आपको ये चीजें दिखा रहा हूँ क्योंकि आप कभी भी एक ही लाइब्रेरी को सर पे सवार ना करें, आप हमेशा मल्टीपल लाइब्रेरीज को यूज करके Machine Learning का मॉडल ट्रेन करें। उसका फायदा क्या होता है, आपकी ग्रिप स्ट्रांग हो जाती है डिफरेंट मॉड्यूल्स के ऊपर, which is very necessary when you are building some kind of models. अब यहाँ पे देखते हैं, हमने अपना डेटा जो है उसे डाउनलोड किया एस एन एस से, टाइटैनिक का डेटा, एंड यहीं पे हमने ड्रॉप एन ए कर दिया। वो जो बच्चों वाले खेल थे ना स्टार्ट में हम करते थे, देखो कि मिसिंग वैल्यूज हैं कि नहीं है, कितनी हैं, क्यों हैं। शॉर्टकट वे क्या होता है, आप डायरेक्टली इसको ड्रॉप एन ए कर दें, because it doesn't work on the N A values, यानी कि नल वैल्यूज, ठीक है। अब हमने आगे करना है डेटा preprocessing. अब पहले हम क्या करते थे, ये लो कोड की फॉर्म में मैंने लिखा है। हम पहले एक लेबल इनकोडर बनाते थे, L E is equal to label encoder, something like this. मैं आपको बना के दिखाता हूँ। L E is equal to label encoder, ऐसे हम करते थे। फिर उसको हम लगाते थे जी, अ, डेटा के ऊपर डी एफ सेक्स, फिर आगे लेबल इनकोडर, फिर ट्रांसफर, समथिंग लाइक that. उसको भी सिंपल एक लाइन में ले जाएं, डी एफ सेक्स, यहाँ पे लेबल इनकोडर लगाएं, फिट ट्रांसफॉर्म लगाएं और उसके ऊपर लगा दें। इससे हुआ क्या है, जीरो और वन के अंदर आपकी इनकोडिंग हो गई है, ठीक है, क्लासेस की या बाकी चीजों की जीरो वन के अंदर आपकी कोडिंग हो गई है। Now what we have to do, ये बेसिकली हमने न्यूमेरिक के अंदर इसे लेके, फिर हमने फीचर और टारगेट यानी कि फीचर और लेबल्स डिजाइन किए हैं, वही चीजें सारी। सर्वाइव्ड हमारा लेबल है विच इज या तो बंदा जिंदा है या नहीं जिंदा, ठीक है। जीरो मतलब नहीं जिंदा, वन मतलब जिंदा है, सिंपली सर्वाइव्ड आ गया। तो एक्स की value sex, age, class, fair and alone, इसकी बेस पे हम टारगेट वैल्यू देख रहे हैं। स्केलिंग हमने की, ऑब्वियसली स्टैंडर्ड स्केलर हम लगाएंगे ताकि हमारा एक रेंज के अंदर पूरे का पूरा डेटा आ जाए फॉर एज एंड फेयर। और आपको पता है स्टार्ट के अंदर एज और फेयर बहुत ज्यादा वेरी कर रहे थे, बहुत ही बेसिक की क्लासेस की जो हमारी, अ, अ, पोजीशन थी हमने देखा था स्टार्ट स्टार्ट के अंदर कि ये बहुत ज्यादा वेरी कर रहे थे। इसको करने के बाद हमने क्या किया, टेंसर के अंदर कन्वर्ट किया। अब ये क्वेश्चन आपके माइंड में बारहा आ रहा होगा जब से मैंने PyTorch स्टार्ट की है कि टेंसर क्या है भाई, क्यों है टेंसर। ये बेसिकली एक डेटा ऑब्जेक्ट है which is used by PyTorch. किस लिए? कंप्यूटेशनली इसको बहुत स्पीड अप करने के लिए ऑन जीपीयू लेवल। ये सेम डेटा सेट ही है लेकिन टेंसर्स की फॉर्म में स्टोर हो रहा है। जैसे आपका डेटा पांडास डेटा फ्रेम में स्टोर हो रहा था, जैसे अगर आप नमपाई यूज करते हैं तो वहां पे अरे की फॉर्म में यूज हो रहा था। तो PyTorch के अंदर इसकी अपनी जो खसूसियत है, इसको टेंसर की फॉर्म में डेटा देंगे, वो इसको कन्वर्ट करके आगे स्पीड अप कर देगा प्रोसीजर को, अगर आपके पास जीपीयू है बेसिकली। तो PyTorch जब आपने यूज करनी, you have to convert that data set into tensor. बाकी टेंसर्स की आप डेफिनेशंस देखेंगे, you will understand it better way. अब आगे चलते हैं। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हमने किया यहाँ पे, वही 80-20 और 42 लिख दिया आपको मैंने बड़ी हाँ, बड़ी देर, अ, पहले भी बताया था। 42 का मतलब है कोई भी एक कांस्टेंट नंबर रख लें आप, और उसका मतलब यह है कि जब भी कोई 42 लिख-, रखेगा तो वही सारी चेंजेस आएंगे। अच्छा, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम एक क्लास बना रहे हैं, क्लास के अंदर फंक्शंस हम डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। अब ये क्यों कर रहे हैं हम? बेसिकली ये भी एक तरीका है आपके पूरे नेटवर्क को डिजाइन करने का। ये है वो ट्रिक जो मैंने आपको पहले बताई थी कि we can utilize the power of coding to build a kind of neural network. अब इसमें क्या है, आपको साफ पता है कि यहां से आपकी लेयर स्टार्ट होगी, ठीक है। इसके अंदर कौन सी लेयर है, लीनियर, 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 तीन यहाँ पे आ गई। फिर हमने फॉरवर्ड यहाँ पे रखी हुई है जिसके अंदर रेल्यू, रेल्यू और सिग्मॉइड यूज किया है। अगर आप गौर करें यहाँ पे अगर एक एक लेयर भी यूज करें तो स्टिल हमारा जो फंक्शन है वो बन रहा है, अगर तीन तीन भी यूज करते हैं तब भी बन रहा है। So you can actually utilize the power of object oriented programming inside the code. और मैं इसको इस वजह से ज्यादातर मैं क्या बल्कि काफी कोडिंग वाले लोग जो हैं डेटा एनालिस्ट हैं वो इसकी तरफ तवज्जो कम देते हैं। रीजन क्या है, एडवांस लेवल पे बंदे को खुद आ जाता है। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड कि भाई इसके अंदर सारे क्लास के अंदर उन्होंने बेसिकली फंक्शन रख दिए हैं। इट्स अप टू यू, आपने ये सीखना ठीक है, वरना भाई आप सिंगल लाइन में बना लो जो पहले हमने किया था, तो कोई हर्ज नहीं है उसमें भी। But you can also use the power of you know compressing everything into classes. इसका फायदा क्या है, आपने आप सिर्फ नेट यूज करना है, ਤੁਹਾਡਾ मशीन लर्निंग मॉडल लग जाना सिर्फ नेट यूज करने से, सिंपली, ठीक है। एंड जाहिर बात है, अ, ये एक पूरा टॉपिक है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, और खास तौर पे ये वेबसाइट डेवलपमेंट के लिए और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए और डिफरेंट अदर लैंग्वेजेस के अंदर बहुत ज़्यादा यूज होता है। अगर आप इसमें जाएंगे तो बिकॉज, मेरा एक दिन का इरादा ये भी है कि आपको सॉफ्टवेयर बिल्ड करना भी सिखाया जाए, कम से कम एक ग्लिम्स दिया जाए कि सॉफ्टवेयर क्या होता है। आपको अगर कोडिंग आती है, आपको पता ही नहीं है आपके हाथ में कौन सी बंदूक आ गई है। मिसाल समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे तो मैं बता देता हूँ कि आप कुछ भी कर सकते हैं। बंदूक से मुराद मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि कोई नेगेटिव ना ले ले यहाँ से, मैं ये बात कर रहा हूँ कि आपके हाथ में कोडिंग है ना, आप कुछ भी कर सकते हैं। ऊपर से चैट जीपीटी हाथ में आ गया। So the power of chat GPT या पावर ऑफ जीपीटी या लार्ज लैंग्वेज मॉडल या LangChain model, these kind of things, if you utilize the power of those things, you can build your own software by staying at, while staying at home. मैं आपको आज की मिसाल दे रहा हूं कि मैंने क्लाउड को एम ही मैंने टेस्ट किया और यकीन माने इतना आसान। उसामा भाई आपको याद होगा स्टार्ट में मैंने आपको एक एक बात बोली थी कि वेब ऐप बनाएं फलां जगह से वीडियोस डाउनलोड करने की। मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने मुझे स्ट्राइक भेजी हुई है। मैंने एक वीडियो अपलोड की थी तो उन्होंने मतलब समझ रहे हैं आप। तो क्या हुआ, मैंने आज उसका बैठे बैठे अभी मैंने कहा सॉफ्टवेयर बनाओ, मैंने सॉफ्टवेयर बनाया ऐप मैकबुक के लिए। कितने मिनट में बना होगा? मैक्सिमम पंद्रह मिनट। ये है पावर, और लोग उसको सेल कर रहे हैं उस सॉफ्टवेयर को। ठीक है, बिल्कुल। अब मैं आपको बताता हूँ, फ्लास्क भी छोड़ दें, टिंकर एक ऐसी चीज है पाइथन के सारे कोड को गुई में कन्वर्ट करती है। मैं आपको उसका हिंट देता हूँ आज। और सॉफ्टवेयर हम डिफरेंट बनाएंगे, वो नहीं बनाएंगे क्योंकि उससे मैं आप थोड़ा सा रुका हूँ, वरना मैं आपको वही दिखा दूंगा and then we will see. खैर, तो ये आपकी क्लास है by the way to the topic. ये क्लास आपके सामने आ गई एंड now you see कि आपका पूरे का पूरा नेटवर्क की स्ट्रक्चर इसके अंदर है। वो जो हम ड्रॉ करते थे ना, initial layer, hidden layer, output layer, all of those things are here and this is the beauty of PyTorch. You can convert that into classes. आप टेंसरफ्लो भी कर सकते हैं, डोंट वरी। अगर आप ये कहें कि टेंसरफ्लो नहीं होता वो भी हो जाएगा। खैर, यहाँ पे मैंने मॉडल इज इक्वल टू क्या किया, अब net, that's it, that's the beauty of class. वो जो पीछे हमने क्लास बनाई है वो पूरे का पूरा मॉडल ही है। अगर आप गौर करें तो ये सारे का सारा मॉडल है और इसके अंदर neural network का पूरे का पूरा मॉड्यूल रखा गया कि ये सारी चीजें इसके अंदर है। बाय द वे, खैर इसको अगर छोड़ें, सिंपली ये हमारी नेट क्लास आ गई। यहाँ पे criterion which is a loss, हमने यहाँ पे binary cross entropy loss function use किया है। आप जरा गौर करें, ये वही टर्म्स नहीं है जो टेंसरफ्लो में हम यूज करते आए हैं, क्रॉस एंट्रोपी, फलां एंट्रोपी, ये एंट्रोपी, वो entropy, optimizers, you can utilize the same thing here. ये राजी आपका एडम फेवरेट ऑप्टिमाइजर जो बहुत ज्यादा यूज होता है, ये है जनाब वो एटम। तो आप एटम नहीं एडम, तो आप इस तरीके से आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। और ये लर्निंग रेट था जो मैं आपको कह रहा था ना, एल आर देखें क्या है, ये लर्निंग रेट है, किस रेट पे उसने लर्न करना है। बहुत छोटे छोटे स्टेप लेने हैं कि बढ़िया बढ़िया छाला मार के लर्न करना है। ठीक है, समझ रहे हैं बात को? छोटे छोटे स्टेप होंगे तो जूम इन करके लर्न कर रहा होगा मिस्टेक्स को। लर्निंग रेट अगर आप बड़ा रख देंगे तो it would be harder to learn. So usually point zero one का लर्निंग रेट लोग रखते हैं।
अच्छा, फिर ये मॉडल के पैरामीटर्स को ट्यून करेगा ये ऑप्टिमाइज करके, समझ रहे हैं बात को? मॉडल डॉट पैरामीटर्स, ये जो मॉडल है इसके अंदर पैरामीटर्स को, यानी कि इनपुट के वेट्स एंड बाइसेस, याद करें वो स्ट्रक्चर अपने माइंड में। So this is how it works and then you put the kind of loop के for epochs in range of 100, 100 epochs चलाने हैं, ऑप्टिमाइजर जीरो ग्रेडियंट्स के अंदर ले जाना है, and then you have to output on this model, यानी कि एक्स ट्रेन के ऊपर आपने ट्रेन करना है। फॉरवर्ड पास, फॉरवर्ड पास का मतलब, अच्छा फुटबॉल खेलते हैं आप, कभी होया कि अपने वाल गोल कर लेवे बंदा? नहीं ना होता। आप क्या करते हैं, किक मारते हैं, फॉरवर्ड लेके जाते हैं दूसरे की तरफ, गोल हुआ नहीं हुआ उसकी बेस पे ऑप्टिमाइज करते हैं। अगर आप स्पेन की टीम को आपका प-, आप, आपको अगर स्पेन की टीम का पता है, वो यूजुअली क्या करते हैं, अगले के गोल के पास से भी वापस पास ले आते हैं अक्सर औकात, बैकवर्ड प्रोपेगेशन करके फॉर द टैक्टिक्स, और ज्यादातर इसी वजह से बॉल उनके पास रहता है 80 या 70% of the time in the game. So ये वो चीजें हैं जो बैकवर्ड और pro-, फॉरवर्ड प्रोपेगेशन के अंदर आपको हेल्प आउट कर सकती हैं। बेसिकली ये लॉस और ऑप्टिमाइजर और ये बैकवर्ड प्रोपेगेशन हो जाती है, फिर ऑप्टिमाइज करता है, यानी कि यहाँ से गया फॉरवर्ड, यहाँ से आपका लॉस वगैरह कलेक्ट हुआ, यहाँ से लॉस बैकवर्ड आया, इसने ऑप्टिमाइजर से बातचीत की, ऑप्टिमाइजर कहता है अच्छा मैं उसको देखता हूँ जाके, मैं मारता हूँ उसे, ठीक है, इसने तुम्हें क्यों कुछ कहा। So then it steps goes on. तो फॉर लूप का मतलब ये है कि एक दफा गया नहीं समझ आई, दूसरी दफा नहीं समझ आई, तीसरी दफा, and then for 100 times it will be there. After that you evaluate the model. जारी बात है मॉडल ट्रेन किया तो क्या ट्रेन किया अगर एवेल्युएट ना किया। And now you will see the power of evaluation here. Model, ये मॉडल क्या है जी हमारा, अब मॉडल के अंदर ये सारी चीजें ऐड हो गई हैं, ये सारी चीजें ऐड हो गई हैं at this stage. Now you can इसको एवेल्युएशन मोड में ले जाते हैं आप, डॉट इवैल करके ये एवेल्युएशन मोड में चला जाता है। Now what you can do, आप नो ग्रेडियंट के साथ इसको स्टार्ट कर सकते हैं, एक्स टेस्ट पे लगाएंगे, एक्स टेस्ट की जो वैल्यूज आएंगी उनको आप कहेंगे प्रेडिक्शंस, और उनको आप एक्यूरेसी के अंदर टेस्ट करेंगे कि क्या ये एक्स टेस्ट की वैल्यू की जो प्रेडिक्शन है ओरिजिनल वाई टेस्ट के इक्वल है या नहीं। तो बेसिकली आप उसको यहाँ पे एक्यूरेसी को कैलकुलेट करते हैं और यहाँ पे आप एक्यूरेसी की डॉट आइटम करके उसको प्रेडिक्ट करके, सॉरी प्रिंट कर देते हैं। And then if you want to predict some examples you simply put that like this कि एक्स टेस्ट की लास्ट 10 वैल्यूज को प्रेडिक्ट कर दो, या आप अपनी तरफ से भी एक्स की सारे के सारा डेटा फ्रेम यहाँ पे देते हैं, and then at the end you will have predictions and actual values. तो इस तरीके से आपके पास रिजल्ट आ जाते हैं। एक्चुअल वैल्यू ये है, प्रेडिक्शन अगर उसके आसपास है it's fine, otherwise the prediction is not good. मेरे पास एक्यूरेसी आई है 0.67, कितनी आई है 0.67। मैं इसको रन करता हूँ, 64, 62, 67, 672, ये चेंज हो जा रही है। Now what we can do, मैं इसको 100,000 करके देखता हूँ, नाउ इट्स 83। अब चेक करें, समझ आ रही बात की? तो आप ईपॉक्स पे, अच्छा आपने देखा होगा कि मैंने यहाँ पे लिखा है 1000, तो ये हो क्या रहा है?
क्योंकि हमने बताया कि रेंज जो ईपॉक्स की इतनी है, उसके अंदर आप चेक करो जब ग्रेडियंट बिल्कुल जीरो पे आ जाए, यानी कि वो इससे आगे हिल ना सके, जो एक्यूरेसी जितनी होनी थी हो गई है। वो याद है वो बात जो हम कॉल बैक फंक्शन बनाते थे कि यार एक जगह पे आके रुक जाए, ये वो चीज हो रही है। मैं जितना मर्जी लिखता जाऊं, it will check out some of the values at the end and then predict. So ये आपके पास सिंपली जनाब आपकी प्रेडिक्शन आ जाती है और आपकी एक्यूरेसी आ जाती है। This is called binary classification. और ये जीरो और वन के अंदर आपकी वैल्यूज आपको प्रेडिक्ट करके दे रहा है, which you can actually convert back into survived और not survived के अंदर। So this is how you predict the data using binary classification. ठीक है जी।